दोस्तों बिग बॉस के सेजन 15 के लाइफ फीड में बीती रात को आखिरकार करन कुंदरा ने यह मान नी लिया कि वो तेजस्वी को काफी पसंद करते हैं और इस चीज का खुलासा उन्होंने घर की कंटेस्टेंड अकासा सिंग के सामने भी कर डाला दरसल दोस्तों हुआ कुछ ही हुथा कि बीती रात को गर के सभी कंटेस्टेंड एक दूसरे के साथ काफी देर तक बाचित करते हुए नजर आये थे वहीं इसकी बाद में करन कुंदरा और तेजस्वी के वीच में भी हमें काफी प्यारी बॉंडिंग देखने को मिली और देराध तक दोनों कंटेस्टेंड एक दूसरे से बाचित कर रहे थे इसी दुरान दोस्तों करन कुंदरा तेजस्वी के साथ कुछ ऐसी ऐसी बाती कर रहे थे जिसे सुनकर आप भी काफी खुश हो जाएंगे इस दुरान करन ने तेजु को कहा कि यदि बिग बोस तुमारा और विशाल का लव ट्रेक चलाए तो कैसा रहेगा जिस पर तेजे सुई ने साफ तोर पर मना कर दिया और कहा कि मेरा उसके साथ ऐसा कोई भी कनेक्शन नहीं है मैं तो उसको ठीक से दोस्त भी नहीं मानती दोस्तो तेजु और करन के बीच में यही सारी बाते चल रहे थी तब ही वहाँ पर आकासा भी आ गए थी और आकासा ने भी यह सारी बाते सुनी थी जिसके बाद यह तीनों सदेशित जब अलग अलग हो गए थी यानि की बातचीत बंद हो गई थी तो अकासा करन के बास जाकर पूछती है कि बेटा मुझे सब पता चल गया तो यह सारी बाते उसको क्यों कहता है यह सुनकर कहीं न कहीं करन के छेदे पर एक प्यारी सी मुस्काना में देखने को मिली लेकिन दोस्तों अकासा सिंग ने आखिरकार करन कुंदरा से बातों ही बातों में पूस लिया कि तेरा उसके साथ चक्कर क्या चल रहा है तो बता तुदे मुझे जिसमें दोस्तो करन कुंदर अपने पहले तो कुछ भी नहीं कहा लेकिन बाद में अकासा ने जब ज़्यादा ही जित किया तो करन के मूँ से निकली गया कि तेजु काफे पसंद है लेकिन वो हिम्मत नहीं जुटा पारे कि तेजु को कुछ बोल दे कहीं तेजु ने साफ मना कर दिया तो मैं टीवी पर कितना गंदा लगूँगा और लोग मेरे बारे में वाहर क्या सोचेंगे क्योंकि यदि तेजु मुझे मना करती है तो मेरा तो गंदा वाला फुद्दू कर जाएगा ये सुनकर अकासा को हसी आ गई लेकिन दोस्तो कहीं न कहीं अकासा ने करन को ये विश्वास दिला दिया है कि चाहे जो कुछ भी हो जाए वो घर से बेगर होने से पहले करन और तेजस्वीकी तो सेटिंग करवा के ही मनेगी हालांकि दोस्तो इस दोरान करन कुंदरा अकासा को बार बार समझा रहे थे कि तो यसा मत करना तेजु को जाकर मेरे बारे में कुछ भी मत बोलना क्योंकि तू यदि उसको मेरे बारे में कुछ बोलती है और कल को वो बुरा मान जाएगी इस चीज़ का तो फिर हमारी दोस्ती भी नहीं रहेगी लेकिन दोस्तो अकासा ने पूरी तरीके से यकीन दिलवा ही दिया कि वो ऐसा कुछ भी नहीं होने देगी और तुम दोनों के बीच में काफी अच्छी बोंडिंग मना के जाओंगी खिर दोस्तो आप तो ये देखना दिल्चस्प होगा कि अकासा कि ये सारी कोशी से कौन सा नया रंग लेकर आती है फिलाल दोस्तो आपको करन की बाते कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आये तो लाइक जरूर करें और बिग बॉस की हर ख़बर को सबसे पेले जानने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें